किया आपने कभी एक केला की मदद से एक बैलून को फुलाया है हाँ थोड़ी रिसर्च करने पर पता चला है ये प्रोशिबल तो है बट उसके लिए हमें एक एक्स्ट्रीमली पके हुए केले की जरुद पड़ेगी अब इस केले को एक बाूल में डालकर अच्छे से मेश कर ले न है अब डालते है इस मेश की हुए केले को इस बोटल के अंदर क्योंकि इसके अंदर के बैक्टेरियाज बनाना को पकाने के साथ-साथ कुछ गैस भी रिलीज करते हैं इसको हम इस बैलून की मदद से कैप्चर करने वाले हैं आज इसको दूसरा दिन हो गया चलो देखते हैं बैक्टेरियास कितनी गैस बना पाए है वह वह इन्होंने गैस बनाना स्टार्ट तो कर दिया गाइस फाइनली आज इसको तीसरा दिन हो गया उपाई सब ये बैलून तो अपने आप खड़ा हो गया हाँ और पार्ट टू में देखेंगे कि ये बैक्टेरियास इस बैलून को मैक्सिमम कितना फूल अपाते हैं